एक दिन गोत्म बुद्ध ने एक दुखी विक्ति को देखा, वह विक्ति बुद्ध के चड़ों में गिर कर अपने दुख दूर करने का उपाय जानना चाहता था। गोतम बुद्ध ने उस व्यक्ति को अपने पास बिठाया और बोले, तुम व्यर्थ में चिंतित हो रहे हो, सुक दुख हमेशा नहीं रहते, मैं तुम्हें एक कता सुनाता हूं, ध्यान से सुनना, किसी नगर में एक सेट रहता था, वह बड़ा ही उदार और परुपकारी थ उसके दरवाजे पर जो भी जाता था, वह उसे खाली हाथ नहीं जाने देता था, और दिल खोल कर उसकी मदद करता था, एक दिन उसके हाँ एक आदमी आया, उसके हाथ में एक पर्चा था, जिसे वह बेचना चाता था, उसके पर्चे पर लिखा था, सदा ना रहे, बला इ एक दिन राजा के पास जाकर और उसकी जूटी शिकायत कर दी, जिससे राजा ने सेट को पकड़वा कर जेल में डलवा दिया, जेल में काफी दिन बीथ गये, सेट बहुत दुखी था, क्या करे उसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था, एक दिन अचानक सेट का हाथ उसकी पगड़ी पर चला गया, उसने पगड़ी की गाट को खोल कर परचा निकाला और उसे पढ़ा, पढ़ते ही उसकी आँखें खुल गए, उसने मन ही मन कहा, अरे तो दुख की बात क्या है, जब सुख के दिन सदा ना रहे, तो दुख की दिन भी सदा ना रहेंगे, इस विचार के आते ही वह जोर जोर से हस पड़ा, और बहुत देर तक हसता ही रहा, जब चवकिदार ने उसकी हसी सुनी, तो उसे लगा कि सेट दुख के मारे पागल हो गया है, उसने राजा को ख़वर दी, राजा आया और उसने सेट से पूछा क्या बात है, सेट ने सारी बात राजा को बता दी, उसने कहा राजन, आदमी दुख ही क्यों होता है, सुख दुख के दिन तो सदा बदलते रहते हैं, सुख और दुख तो जीवन के दो पहलू है, यदि आज सुक हैं तो हो सकता है कल हमें दुख का मुह भी देखना पड़े यह सुनकर उस राजा को बोध हो गया और उसने उस सेठ को जेल से निकलवा कर और उसके घर भेजवा दिया सेठ हानंद से रहने लगा क्योंकि उसे ग्यात हो गया था कि सुक के साथ साथ दुख के दिन भी सदा नहीं रहते बुद्ध के मुह से यह कथा सुनकर उस व्यक्ति के मन का बोज हलका हो गया उसने गौतम बुद्ध का आशिरवाद लिया और अपने घर की ओद चल दिया